ओम शान्ती हमारे मध्य भारत के उप राश्ट्रपती आज की सभा के मुख्य अतिति के रूप में उपस्थित हैं हम सब सादर खड़े होंगे और राश्ट्रगान बचेगा अनौट्रप राश्ट्रप्सो नोपिन इडिए और राश्ट्रक पानोड़े होंगे जयए है, 6.イnh, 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 5.イnh, 7.イ just way बैठ जाएंगे अती गर्व की बात है कि आज पांच में इंटरनाशनल डे ओफ योगा पर स्वयम भारत के उप्राश्वपती मानिय श्रीवेंकया नाइडूची भारत की एतिहासिक स्थली लाल किला के प्रांगन में हम सब के मद्य उपस्तित हैं हम करतल द्वनी से आपका अभिनंदन करते हैं आपका आना राजधानी दिल्ली में हो रहे जितने भी कारिक्रम हैं उनकी गरीमा को बढ़ाता है और विशेश रुप से ये कारिक्रम जो आयुश मंत्राले और ब्रह्मा कुमारीज मिल करके कर रही है क्या ही सुन्दर बात है इस समय लाखों लोग इस कारिक्रम को देख रहे हैं और पीस ओफ माइन चैनल के द्वारा सारे विश्व में ये कारिक्रम प्रसारित हो रहा है लोग उसको देख रहे हैं और इंजोई कर रहे हैं वस्तुता इंटरनाशनल डे ओफ योगा जो हम लोग अपने देश में मनाते हैं परकार का एक बहुत एहम कदम है किस ओर युनिवर्सल योगिक कल्चर क्रियेट करने में स्थापित करने में बहुत बड़ा कदम उठाया गया है जहां हम कास, क्रीड, रिलिजिन, रंग इन सबसे उपर उठकर एक जुट होकर, एक मत होकर इसमें भाग लेते हैं और योग का अर्थिये जोड़ना ना केवल शारिरिक परन्तु मानसिक भावनात्मक एकता सहिशनुता का ये प्रतीक है अधिक समय न लेकर मैं अपनी आदर्निय बेहन सिस्टर चक्रधारी जी को आमंत्रित करती हूँ कि आप अपना स्वागत वक्तव ये हम सब के मद्धे रखेंगी आप रश्या में जो सेवा केंदर ब्रह्मा कुमारी इसके हैं आपको ग्यात हो 137 देश्रों में इश्वरी विश्य विद्याले के केंदर हैं उसमें रश्या के केंदरों का संचालन आप करती हैं बेहन चक्रधारी जी भारत के मान्मी उपराश्टुपती शिरी विनकया नाजू जी आज हमारे बीच उपस्तित हैं हम सबी करतल ध्वनी से आपका स्वागत करते हैं आपके प्रतिभा आपके व्यक्टिप्तों को कौन नहीं जानता आप जैसा व्यक्तित्वर भारतिय राजनीती में गौरव की बात है आपका जन्म एक जुलाई उन्निस उन्चास को आंद्र प्रदेश के नेलूर जिले में हुआ स्कूली शिक्षा स्माफ करने के पश्चार आपने राजनीती को राजनाई का ध्यादन में सनातं किया सन 1974 में आंद्रावी शुरी द्याले में छात्र संक्य अद्यक्ष के रूप में भी आप निर्वाचित हुए एवं बेहत्रीन तरीके से आपने दैप्रों का निर्वहन किया सन 2002 से 2004 तक आप भात के जनता पार्टी के राष्ट्य अद्यक्ष भी रह चुके हैं आप अपने चात्र जीवन में श्री लोक नायक जैपरकाश नरहन जी की विचारधारा से बहुत प्रभावित हुए और देश के पूरो प्रधान मंत्री आधर्मी श्री अटल बिहारी वाजपई जी की सरकार में भी आप केंद्री ए ग्रामन विकास मंत्री रहे और प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोजी जी के पहले कारे काल 214 से 216 तक आप शेहरी विकास आवास तथा संस्ती कारे मंत्री भी रहे तथा 2016 से 2017 तक आपने सुच्चा प्रधान मंत्री के रूप में देश की सेवा की अत्या सत्रा जुलाई 2017 को आप भारत के उपराश्टपति पत्के प्रताक्षी गोशित किये गए और आपने अपने भारती राजनीती ने एक नया मुकाम हासिल किया आप अपने श्रम साध्य जीवन शैली में एकनभवी महापोरश भाव से जाने जाते हैं देश की प्रगती और संस्ती विवस्ता में आप सदेव सरहनिय योगदान देते रहे हैं हमारा देश विश्व में समानित हो प्रगती शील हो देश की प्रगती का क्षेत्र स्रेश्ट हो हर नागरी गरा से कहे मैं भारतवासी सारे विश्व को जोडने की कड़ी हूँ देश का हर्यक्ती शिक्षित हो संपन हो और स्वस्त हो ऐसा खुले नेत्र भरा आपका सपना है जिसके लिए आप निरंतर ब्रयतन्शील है इस उज्वल लक्ष को प्रयास का प्रतक्ष प्रमान आज है आपका यहां आगमन आपका ध्यातम प्रेम मात्र घुमी से प्रेम आपका मनों भरे में करमटता और आपकी निर्वानता इस मंच पर प्रतक्ष जलग रही है एक बार पुने ऐसी बहु मुखी प्रतिवा के धनी मानिय उप्रधार्मन उप्र राश्रपती जी का मैं प्रजापुता ब्रह्मा कुमारिज इश्री विश्री देले की और से स्वागत करती हूँ अभी नंदन करती हूँ अभी वादन करती हूँ ओम शैंक चक्रधरी बेन मानिय उप्राश्रपती जी को तुल्सी की साप्लिंग देखे अभी नंदन करेंगी लुट्राश्री जैरिक अभी इस बीको धना हुड देल ब्имерतूदी जाती हूण large, huge family of the Brahma Kumaris and you are just one of us heading the direction in which the country should go giving advice in which the country should go and we promise वासुदेव कुटुम्वकम की स्थापनामी Brahma Kumaris पूर्ण रूप से समर्पित हैं और आपकी सहयोगी हैं आपका पुना हम अभिनंदन करेंगे बहुत प्यार से कर्तल द्वनी से अभिनंदन करते हैं अब मैं आमंत्रत करती हूँ पंडित शिवानन मिश्राजी हेड प्रीस्ट गौरी शंकर टेंपल चान्नी चौक जिसके साथ प्रह्मा कुमारीज का बहुत घनिश संबन 1950 से रहा है आज आपको पाकर हमती हर्षित है आईए आप मंत्र उच्चारन द्वारा इस वातावरण को और पवित्र बनाएंगे अखंडमंडलाकारं व्याप्तम्मेनचराचरं तदपदम्दरसितम्मेनां तस्मै स्री गुर्वे नमः हरेहि ओम्मा स्वस्तिना इंद्रो ब्रेधस्रवाः स्वस्तिना पुगाः विष्ववेदाः स्वस्तिनस्तारक्षो अरिस्टने मेहि स्वस्तिनो ब्रेहस्पतिर्दधाः तो हो विष्णो राराटमासि विष्णो स्नाप्त्रेष्थो विष्णो स्योरासि विष्णो अर्द्रो बोसी विष्णवामासि विष्णवेत्वा अगनिर्देवताः बातो देवताः सुर्जो देवताः भासबो देवताः रुद्राः देवताः दित्याः देवताः मरुतो देवताः विष्वे देवा देवताः ब्रेहस्पतिर्देवतेंद्रो देवताः बारुनो देवताः द्योः कर देवताः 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 दे सांतिरे बसांति ही सामा सांतिरे धी जतो याताह समीह सेततो नौ अभयन कुरू सन्नाह कुरू प्रजाप्यो भयन्नाह पसुभ्याह गणानांत्वा गणापति ग्वंह भाम हे प्रियानांत्वा प्रियापति ग्वंह भाम हे निधिनांत्वा निधिपति ग्वंह भाम हे बसोमम आहम जानिगर्भधमा त्वम जासिगर्भधमा आज हम सबका हो भग्य है जो योग के आयोजन पर उपराश्ट पती जी विद्यमान हैं उनको मैं नमन करता हूँ और भगवान गौरी शंकर जी से प्रार्थना करता हूँ कि उनका आरोग्य बहुत ही ठीक रहे साथ ही ही जो योग में डेश बिदेश में भाग लिये हैं सबके प्रती मैं अभार प्रगड करता हूँ और कन्या कुमारी संस्था को मैं आसिरवात देता हूँ कि वो हमेशा योग पर ज्ञान रखते हुए आध्यात्मिक मनन से इह लोग का सुख भोग कर अंतो गत्वा प्रभू के आवागमन के चक्र से मीट कर प्रभू में तलीन हो जाए बोल जाए भारत माता की आज का द्रिशे बहुत ही सुंदर है राज सत्ता के भारत के तेरवे उपराश्पती आज के इस पांचवे इंटरनेशनल डे ओफ योगा में हमारे मंच पर है और साथ ही साथ धरम सत्ता के भी हेट प्रीस्ट हमारे साथ आज मंच पर हैं बहुत ही सुंदर ये मिलन है एक तरफ आइकॉनिक लाल किला और सामने देखें तो धरम के बड़े बड़े बहुत प्राचीन मंदिर जैसे गौरी शंकर मंदिर सीज कंज गुर्द्वारा तो ये एक इतिहास के मैं समझती हूँ इस इतिहास के गोल्डन पीरियद सें गोल्डन मुमेंस हैं जिसका आज हम आनन ले रहे हैं और अब मैं आमंत्रित करती हूँ अब मैं आमंत्रित करने जा रही हूँ ब्रह्मा कुमारी संस्ता के अडिशनल सेकेटरी जर्नल हमारे आदर्निये ब्राता ब्रिश्मोन भाई साब जी को योगा एसपर भगवत गीता पे अपने विचार हमारे सामने रखेंगे आप पिछले 65 वर्षों से राज योग का अभ्यास कर रहे हैं आदर्निये ब्रिश्मोन भाईची ओम्शांती रिस्पेक्टि एपने लेवे श्री बंकेया नीदू जी जी चीफ गेस्ट आप पिस फंक्ट्रिन हैच्ण तुंग्श्क्ट्स पूर्ण विच्टिए टिर्श्ट इंडिज्टिए आज पांच में अंतर राष्ट्रिय योग दिवस के अवसर पर ये जानना अती अवश्यक है कि आखिर योग का मूल क्या है भारत का योग जो अब उन्हें पिछले कुछ दशक से पापुलर हो रहा है वो असल में कहां शुरू हुआ था क्योंकि कहा जाता है कमिंग इवेंट्स कास्ट देर शैड़ो बिफोर जब कोई समय आता है जिसकी अवशकता होती है वो चीज पुना आती है योग तो भारत का सदियों से रहा है किन्तु पिछले कुछ वर्षों से आप देखते हैं कि ये दुबारा से आ रहा है अगर आप शिरी देखें तो शिरीमत भगवत गीता योग का मूल गरंथ है आदी गरंथ है क्योंकि शिरीमत भगवत गीता के 18 ही चेप्टर योग को डिवोटिड है और इसके चेप्टर 4 में बताया गया है स्वेम भगवान कहते हैं कि बहुत काल से ये योग लुप्त पराय हो जाता है अपुने में आके ये योग सिखाता है क्योंकि ये योग बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है विश्व के परिवर्तन के लिए उसी अध्याय में भगवान ने बताया है इस योग की अवशक्ता का पड़ती है यदा यदा ही धर्मस्य गलानिर भवती भारत कि जब पुने धर्म की गलानी हो जाती है अर्थात मनुष्य जो है वो अहार विहार अचार वेवार में अपनी चरम सीमा को लांग करके गलत रास्ते पे चल पड़ता है उससे मैं ही परमात्मा योग सिखाते हैं और फिर भगवान कहते हैं कि इस योग से होता क्या है आज कल हम लोग इसको स्वास्त के लाब के लिए मन की शांती के लिए यूज़ करते हैं लेकिन अगर आप गीता के 16 चैप्टर को देखें तो उसमें भगवान ने कहा है कि दुनिया में दो परकार के संपदा होते हैं एक दैवी संपदा एक आसरी संपदा दैवी संपदा मैं योग के द्वारा स्थापित करता हूँ और तब करता हूँ जब दुनिया आसरी संपदा को प्राप्थ हो जाती है उसी चैप्टर में कहा गया है कि काम, क्रोध, लोब ये नर्क के द्वार है यनि जब समाज में काम, क्रोध और लोब अती परचलित हो जाते हैं उसी कारण से समाज का अदो पतन हो जाता है उस समय परमात्मा कहते हैं मैं आकर योग सिखा कर उन्हें देवी संपदा की स्थापना करता हूँ अगर आप गौर करेंगे, तो दो कॉर्नर मिलते हैं अती स्रेष्ट देवी संपदा की दुनिया जिसको हम भारत का स्वर्नम जुक कहते हैं और अती कनिष्ट गिरी हुई दुनिया जिसको हम कल जुक का अंत कहते हैं और उसके लिए भगवान ने शुरू के चैप्टर दो में कहा है कि हे अर्जुन पहली बात तो यह है कि तुम अपने आपको आत्मा समझो और यह उसी चैप्टर में कहा गया है कि काम से क्रोध की उत्पत्ती होती है क्रोध से बुद्धी का नाश होता है जिससे सर्व नाश हो जाता है अर्थात यह पांच विकार जो है यह आत्मा के अंदर है इसलिए यह योग आत्मिक योग है क्योंकि आत्मा को ही कहा जाता है महान आत्मा, पाप आत्मा, पुन्य आत्मा तो भगवान आकर के पतित पाप आत्मा को पुन्य आत्मा बनाते है चैप्टर थ्री में भगवान ने पुन्य कहा है कि वैसे तो पतन के पांच विकार कारण है काम करोद, लोमो अरहंकार लेकिन उसमें भी भगवान ने सिंगल आउट किया है काम विकार को और कहा है कि ये काम विकार ही समाज का महाशत्रू है इसे तु माड़ा आज हम अगर अपने समाज की परिस्तिती को देखें तो आप क्या पाएंगे कि ये भारत जो देव भूमी था जहां नारी का समान होता था उस देव भूमे में आज काम विकार के कारण ही सब जानते हैं कि कितनी बुरी दुरदशा है आज नारी अंसेफ हो गई है इसलिए इसी समस्या को हल करने के लिए भगवान ने कहा है कि इसको जीतो उसके लिए फिर भगवान ने योग सिखाया है और योग के लिए कहा गया है आत्मा का परमात्मा के साथ सने युक्त कनेक्शन जिससे आत्मा के अंदर परमात्मा के दोरा शक्ति आती है दैवी गुनाते हैं उससे इन विकारों को जीता जा सकता है इसलिए 18 चेप्टर में कहा गया है सर्व धर्मान परितज माम एकम शर्नम बरग कि और सब दे की चीज़ों को छोड़ कर परमात्मा कहते हैं मेरी शर्न में आओ फिर वहीं कहा गया है मन मना भव मद्या जिवव कि मन को मेरे में लगाओ इस परकार से भारत के अंदर अब वो समय फिर आ गया है जब इसकी अवशकता है कि हम अपने मन को परमात्मा के लगा करके योग को साध करके भारत को योग भूमी बनाएं लेकिन आप जानते हैं कि सारी दुनिया तो योग नहीं लगाएगी इसलिए भगवान को ये पता है और वो योगियों की नई दुनिया देवी दुनिया बनाने के लिए एक और कर्तब बेकराते हैं जिसके लिए कहा गया है अठारमे अध्याय में परितराने सादू ना विनाचा ये दुष्टाम कि सादू का तो उधार में योग से कर दूँगा सत्ती आत्मों का लेकिन दुष्ट जो हैं वो अपना सिंगार खुद ही करेंगे और उसके लिए भी आज आप देखते हैं परमानु शस्त्र त्यार है एक तरफ परमानु शस्त्रों के दौरा आसरी संपदा अपना विनाश करेगी और दूसरी और योग के दौरा भारत में पुने स्वर्ग स्तापित होगा यहीं गीता का संदेश है ओम शांति बहुत बहुत धन्यवाद भाईसा बाप का गीता का कितना संदर संदेश हम सब के सामने रखा कि एक ऐसी नई दुनिया जहां पर केवल योगी ही होंगे इसलिए हमारे माननी ये प्रदान मंत्री जी ने इंटरनेशनल डे ओफ योगा जो करा उसके लिए हम उनका बहुत बहुत दिल से दन्यवाद भी करते हैं तो चलिए अब हम योगासन करते हैं और हमारे ब्रिश मोशन जैन जी से मैंने वेदन करूँगी कि इस तीस हजार की सभा को योगासन कराएं ब्रिश मोशन भाई जी ओम शान्ति हम भाग्यवान आत्माई हैं भाग्यवान हमारा साथी है गहरा लंबा श्वास भरेंगे सभी गहरा लंबा श्वास छोड़ेंगे दो बार श्वास भरेंगे दो बार श्वास छोड़ेंगे हाथों की पांचों उंगलियों को जोड़ेंगे कंदों पट करेंगे जोड़ेंगे सांस भरते हुए गोल गोल गुमा देंगे बहुत प्यार से परमातम किरनों की बरसात हो रही है श्वास भरेंगे श्वास छोड़ेंगे गोल गोल गुमा देंगे श्वास भरेंगे श्वास छोड़ेंगे गोल गोल गुमा देंगे कंदों के लिए बहुत सुन्दर एक्सरसाइज, गंदे फ्लेक्सिवल हो जाते हैं, गंदे मजबूत हो जाते हैं, एंटी क्लोगवाइस, पीछे से उपर, सांस बरते उपर, सांस सोटे हो जाते हैं, छोड़ देंगे, सीधे बैठ जाएंगे, नॉर्मल बीधिंग, दोनों हा आगे, उंगलियां खुली हुई, उंगलियां बान, उंगलियों के लिए बहुत सुन्दर एक्सरसाइज, व्रिद्दों के लिए बहुत अच्छी, उंगलियां खोलेंगे, बंद करेंगे, रोज पांच-पांच बार सुबेरे कर लिया करेंगे, बहुत अच्छा, बढन करे। दोनों हाथों को कंदू से टच करेंगे बहुत प्यार से बहुत प्रेम से खोलेंगे फिर Sघर करेंगे फिstar करेंगे ऊपर से नीची एकस रखुर स्टे आर्णोर यहान नीची तगगा मालिक एक सूसर को बठाब हुआः नीची रारे नपल्ड रीड़ी डीडूंग इसी आप है तंच करएंगे कंदू बहुत सींपल बहुत सुक्षम है उफ पूछो तो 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 तारी दुनिया अपनाही परिवार है खड़े हो जाएंगे सबी खड़े हो जाएंगे अपना ही परवार है दोनों हाथों के पंजों को ऐसे मिलाएंगे नीचे करेंगे दोनों पाओं में गैब रखेंगे थोड़ा सा सांस भरते उपर को स्टेच कर देंगे पुल करेंगे उपर को बहुत सुन्द है ऐसा प्योर पवित्र स्बूद्र दिखाई दे रहा सांस चोड़ते हुए नीचे फिर से हाथों को बंजों को फिसा हैंगे आपस में सांस भर दे ईपर बहुत प्यास परमादम करन नीचे भारतेश की भूमी पर सांस चोड़ते हुए घ्योर देशक पर करना मेरे बच्छों न Ajok तुम ही भाविश्य Chero लिचे को पोड़ गठ山 चोड़ता ही ज्टी निसे को आइच की रह정ٍ कि अवग इन के लिए बागए यह पाकिशा देखो कही बरभाद नहों एट है इए भूट प्यास योगी योगसन कर रहे है पर घृवनों के नीचे टो आकरेंगे इस चोटें गोई जो एक बार देख एक वार अखेली बाहर दुए, पुल गरें, लोर्या के दाओ पेंट से रखना नवासा, एक चट को पूरा लगा लेंकि सास गटे वहागी से एक लें, सास गटे में मूध को, चल करेंगे, टच करेंगे, साइस की पारतेश की पवित्र पूंई भर, पवित्र योगी, योगा सित्राइट, साइस करों, आगे सित्वाइब भर, एक बार साइस करों शुआज छोड़े, breathe out, वह अराम से बैख जाएंगे, शुक्रा सुन्दर ब्रिज्भूशन जैन जी का हम धन्यवाद करेंगे, तन के साथ मन की तंदरुस्ती अतियनिवारे है, यो केवल तन को तंदरुस्त नहीं, लेकिन मन को, आत्मा को भी शक्तिशाली बनाता है, तो अब मैं अमंत्रित करने जा रही हूँ, हमारी आदर्णिये राज योगिनी पुश्पा बैंजी, आप डारेक्टर हैं, ब्रह्मा कुमारिस करोलबाग सेंटर की, आप पिछले पचास वर्षों से राज योग का सयम भी अभ्यास कर रही हैं, और देश विदेश में कई आत्माओं को राज योग का अभ्यास कराया है, तो चलिए, अब हम सभी मन को, आत्मा को तंदुरुस्त करने के लिए राजयोग का अभ्यास करते हैं, आदर्निय पुश्पावेंची ओम शांती, राजयोग के अभ्यास के लिए हम सब अपने मन, थौट्स को कनेक्ट करेंगे इस विश्व के रचैता, परम पिता, परम आत्मा, जो की निराकार है, सर्व शक्तिवान है, सर्व गुणों के सागर है, उनके साथ कुछ पल, मन को सब तरफ से नियारा कर, बस अनुभव कीजिए, मैं उस परमात्मा की संतान हूँ साइलेंस में रहते हुए, जो संकल्प मैं यहां से आपको दे रही हूँ उसे अपने अंदर आत्म साथ करते अनुभव करेंगे, उस सर्व शक्तिवान की संतान, मैं स्वयम में एक अजर, अमर, अविनाशी, चेतन्य सत्ता आत्मा हूँ इस पाँच भौतिक तत्मों के शरीर के अंदर, इसको चलाने वाली, इस शरीर रूपी रत की मालिक में रधी, चेतन्य सत्ता, अती सुक्षम, बिंदू स्वरू, भ्रिकुठी के बीच में निवास करती हूँ सभी करमेंद्रियों की आँख, नाख, मुख, की मालिक राज़ा, इनसे कारे लेने वाली, मैं स्वयम में शांत स्वरूप हूँ शक्ति स्वरूप हूँ प्रेम, आनन्द, सुक्ष मुझ आत्मा के निजी गुण है इन सभी गुणों का सागर, मुझ आत्मा के परम पिता, परम आत्मा है मैं स्वयम में उस्सर्व शक्तिवान की संतान आत्मा उनसे अपना नाता जोड़ कर, कनेक्ट कर मन को राज योग से जीवन में शक्तियां ग्रहन कर अपने शरीर की कर मिंद्रियों की राजा बन रही हूँ कितनी सोभा के शाली हूँ कि इश्वर पिता से यह सब मेरा इश्वर ये जनम सिद अधिकार है जिसे इस समरिती के माध्यम से इस समंद के माध्यम से मैं इस जनम में भी और जनम जनमांतर सुख और शान्ती का पवित्रता का आनंद मैं जीवन जीती रहोंगी ओ शान्ती ओ शान्ती ओ शान्ती बहुत बहुत धन्यवाद पुश्पा बेंजी का हमको ये गहन शान्ती और अलोकिक अनुभव कराने का बाले काल से हम एक नारा सुनते आए हिंदू मुस्लिम से किसाई आपस में है भाई भाई माननिये उप्राश्पती जी को मुझे बताते हुए बहुत गर्व मेसूस हो रहा है कि आज की सभा वो प्रेक्टिकल में है और ब्रह्मा कुमारिस केवल ये नारा लगाती नहीं है लेकिन 137 देशों में जो हमारे पास योग अभ्यास करने आते हैं वो सभी धरम वाले आते हैं तो अब मैं आमंत्रित करने जा रही हूँ अपनी शुपकामनाई देने के लिए आदर्निये डॉक्टर एके मर्चंड जी आप नेशनल ट्रस्टी हैं बहाई कॉम्यूनिटी आफ इंडिया के आपका सदा ही ब्रह्म कुमारी बेहनों के साथ नहीं रहा है और योग के उपर अपने आज इस इंटरनेशनल डे ओफ योगा पे अपने ग्रीटिंग्स एक मिनिट के लिए देंगे ओम शांती यहां पर सभी उपस्तित भाईयो और बेहनो पवित्रा आत्माय और ईचलेंश इस ऍटन आपर के लिए ल सुर्गंदिण अपरसेट फ इस लिएलाई बेहनों के लोगाव। as we connect with yoga enthusiasts in some 180 countries. We were just listening to the Honourable Prime Minister, his speech from Jharkhand. God grant that the light of unity may envelop the whole earth and that the seal, the kingdom is God's, may be stamped upon the brow of all its peoples. वर्दे, वर्दे हे परमेश्वर, वर्दे की एकता की जोती सारी प्रित्वी पर छाजाएं और सामराज प्रभुका है, यह हर देश प्रदेश और जन्मानस के ललाट पर छाजाएं. I am so grateful that once again our Brahma Kumaris, the Ishvare Vishwa Vidyale, प्रजापिता, Ishvare Vishwa Vidyale has organized this historic gathering and some 35,000 to 40,000 people are gathered here and the whole world is experiencing the glory, the greatness and the ancient science of yoga. So with this, on behalf of the Temple of Understanding India Foundation and the Baha'i community of India, I wish all of you my sincerest greetings and profound love. Thank you very much. Thank you very much, brother. Now I request Janab Firoz Bakht Ahmet Ji, Chancellor Mulana Azad National Urdu University, Hyderabad. Most highly exalted Vice President, Janab Venkaiya Naidu Sahab, Bhaen Asha Ji, Brijmohan Bhai, Pushpa Ji, Sapna Ji, and all my Brahma Kumaris brothers and Brahma Kumari sisters. On this very bright and brilliant and pleasant yogic morning, I welcome you all. The way you have come from your houses, from far and wide places, I am aap sabko salam karta hoon. How to begin? I think yoga has a wonderful word in it. And that word is Aum. Aum के ओपर कई लोगों ने हमेरे मेरे ही धर्म से कुछ अबजेक्शन उठाया था और सूरिया नमस्कार पर भी अबजेक्शन उठाया था. मैं यहाँ आपका मुस्लिम ब्रहमा कुमार from the world of Islam डेक्लियर करता हूँ के Aum शब्द मुबारक शब्द है इसलिए के अगर आप हिंदी में A को देखें तो A से Allah है, मा को देखें तो मा से मुहम्मद है. तो Aum के अंदर तो Allah भी है, मुहम्मद भी है. तो कैसा जगड़ा? ठीक है? यह राम रहीम ते मौला की, गल समझली ते रॉल की. मैं सबसे पहले मुबारक बात देना चाहूँगा अपने वजीर आजम जनाब नरेंद्र मुदी साहब को, कि उनकी वज़ा से यह जो योगिक डे है, इट है नाओ विकाम दे वर्ल्ड योगिक डे है. योगा की बात आती है, छोटा सा मैं वर्णन करना चाहूँगा, आपकी जारस से बहन आशा. मैं एक टीवी चैनल पर बैठा था, तो वहाँ पर योग डे पे बहुत से लोगों को बुलाया था. उसमें एक योगा गुरू थे, यंग थे. उन्होंने अपनी कहानी सुनाई, कि एक समय ऐसा था उनका, कि उनके बॉडी पार्ट्स हिलते नहीं थे, चलना फिरना तो क्या, वो सही से लेट भी नहीं सकते थे, करवड भी नहीं ले सकते थे. उनको किसी अच्छे योग गुरू का सान्निध्य मिला, जैसे हमारे योग गुरू यहाँ बैठे हैं, ब्रिजभूशन जी, उन्होंने साल से महीने योग किया, वो परफेक्ट हो गए. एंड में उन्होंने अपनी स्पीच के उस चैनल पे एक सेंटेंस कहा, I still remember that sentence very clearly, वो सेंटेंस था अंग्रेजी में, वेर साइन्स स्टॉप्स योगा बिगिंस, जहां विज्ञान खतम होता है, तो योगा, अब आप देख लिजए योगा की क्या हमियत है, साइन्स से भी आगे इसको बताया गया है, और आप सब लोगों को मैं मुवारक बात देता हूँ, कि आप लोग, जिस योगा से जुड़े हैं, वो सुपर से भी उपर सुपरीम योगा है, और वो है राज योगा, इतने सारे लोग, अभी मर्चंट साब ने कहा, 35-40 अजार लोग यहां हैं, मेरे खैल से जादा ही लोग होंगे, पीछे भी लोग बैठे वें और आगे भी हैं, जहां तक नजर जाती है, जिम्म गफीर है, आप सब लोग कैसे जुड़े, देखिए किसी भी मुव्मेंट से जुड़ने के लिए, या धर्म से जुड़ने के लिए, धर्म को नहीं देखा जाता, उसके गरंथों को नहीं पढ़ा जाता, आपके आसपास जो लोग हैं, आप उनको देखके धर्म का अनुमान लगाते हैं, मिसाल के तौर पर अगर आप इसलाम को जानना चाहें, तो आप शायद पुरान ना पढ़ें, आप अपने मुस्लिम दोस्तों को देखेंगे, आपको लगेगा कि पता नहीं वो टॉलरेंट हैं, इंटॉलरेंट हैं, मृदू भाशी हैं, कटू भाशी हैं, उसी से धर्म का इंप्रेशन पढ़ता है, और मेरे उपर ब्रहमा कुमारी का इंप्रेशन कैसे पड़ा, एक बड़ी बहन हमें मिली, उनका नाम है डॉक्टर प्रमिला, वो एडिटर भी हैं एक मैगजीन की, उनका जो मैंने आचार देखा, उनका विचार देखा, उनका मैंने किरदार देखा, तो मुझे पता चला है कि जो ब्रहमा कुमारी मुवमेंट है, बहुत अच्छा मुवमेंट है, और वाट इस परपलस अफ दिस मुवमेंट, इजाइन लेसरेटिड हार्ट्स एंड ब्रोकन होम्स, यनि ये टूटे हुए दिलों और बिखरे हुए खांदानों को जोड़ता है, आखिर में बस मैं A, B, C, D, बता के इजादत लूँगा, बहन खड़ी हो गए हैं, जादा वक्त नहीं है, A, B, C, D, आफ ब्रहमा कुमारी इस एंड योगा, A, Amity is better than animosity, यनि दोस्ती अच्छी है दुश्वनी से, B, Brotherhood is better than barbarism, यनि भाई चारा बेतर है जंगली पने से, लड़ाई धगले से, C, Conciliation is better than confrontation, यनि राजिनामा अच्छा है, बजाए इसके के टकरा हो, Finally, Dialogue D, Dialogue is better than deadlock, यही मंत्रा है, ब्रहमा कुमारी इश्वरी विश्विद्दैले का, योगा का, और योगा का काम है जोडने का, आखिर में मैं इजादत लेना चाहूंगा, यह जो मैंने सब कुछ सीखा है, हमारे जो प्राश्पती हैं, इनसे सीखा एक दफ़ा यह, इंडिया अस्लामिक करिशल सेंटर में आके नों ने तक्रीर की थी, यह हिंदी में, अंग्रेजी में, तेलगू, उर्दू, मिलाकर के जो बोलते हैं, सुनने में बड़ा मज़ा आएगा, अब यह बोलने आएंगे, वेंका यह जी तो आप सुनिये, एक शिर्स, आपको मैं समर्पित करता हूँ, नाईडू जी, मेरी जिन्दगी यही है, कि सब को फैस पहुंचे, फैस का मतलब है फाइदा, मेरी जिन्दगी यही है, कि सब को फैस पहुंचे, मैं चिरागे रह गुजर हूँ, मज़े सौफ से जलाओ, बहुत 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 शुक्रिया, कोई गलती हो गए, यह वक्त जादा ले लिया, उसके लिए एक समाया चला, बहुत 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 धन्यवाद, आपका जनाब फिरोजबग, एहमद जी का, मुझे यह बताते हुए भी खुशी होती है, कि आप ग्रैंड नेफ्यू हैं, भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर, मुलाना अब्दुलकलाम अजाद जी के, और ग्यानी हन्नाम सिंग जी ने हमसे, और माननी यह उपराश्पती जी से माफी मांगी है, कुछ ऐसी कारणवश वो नहीं आ पाए, और अब मैं आमंत्रित करती हूँ, रभी इजाक मालेकर जी जो प्रीस्ट हैं, जुदा हयाम सनेगाग म्यूड डेली से, ब्रदर प्लीज, ओम शान्ति, मैं सर्वप्रतम ये कहिना चाहता हूँ, कि योग का कोई धर्म नहीं होता है, मैं योदी धर्म का हूँ, और योग ना हिंदू है, ना मुसल्मान है, ना क्रिश्चन है, योग का एक ही धर्म है, वो है मानोता का धर्म, और मुझे यहाँ बड़ी खुशी होती है, कि हमारे महामही, आति आदर निया श्री वंकेन आउडू जी की बाद में याद करता हूं, वो हमेशा कहते हैं कि योग का क्या है, उसका आप पे आजरन पे प्रबाव होना चाहिए, उनकी एक बाद में ध्यान रखता हूं, वो कहते हैं आदमी का स्वबाव, एक प्रकृती, एक संस्कृती और इसता अर्थ यह है, कि आपके पास एक रोटी है, अगर आप खा ले उसे, तो आपकी वो प्रकृती है, अगर वो रोटी, अगर आप दुसरों को देते हैं, वो संस्कृती है, और तिसरी बात यह है, कि अगर आप अपनी रोटी आपने पास लगते हो, और दुसरों की अच्छा स्वास्त दवाईयों से प्राप्त नहीं होता है अच्छा आरोग्या हमेशा मन की शांती रुदय की शांती आत्मा की शांती द्वारा प्राप्त हो सकती है आज हम सब यह उपस्तित है यह प्रतिद्ना कर ले कि ब्रह्मकुमारी की जो सारे विश्व को राजयोग मेडिटेशन की देन है उसे हम सब तन मन धन से अपने जीवन में अपना है क्योंकि राजयोग मेडिटेशन यह एक स्पिरिचुल प्रोसेस अध्यात्मिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम हमारा व्यक्ती मत्व की प्रतिमा को उजागर कर सकते हैं और शरीर और मन दोनों को नियांतरन में रख सकते हैं जिससे हम सब को आंतरिक शाक्ती शांती प्र ब्रदर आपका और अब मैं आमंतरत करने जा रहे हूं डॉक्तर खादर अली जी और उनके साथी शिरी वंकेटेश्वर जी को अपनी पहली किताब शिरिध्यान यालू फूट देट हील्स माननिय उपराश्वती जी के द्वार द्वारा उसको प्रेजेंटेशन के लिए ड डॉक्तर खादर अली और शिरी वंकेटेश्वर जी और साथ ही मैं आदर्निया आशादीदी से कहूंगी कि आप आएं हम सब जानते हैं अन्न का मन पर प्रभाव होता है और योग अभ्यास में निश्चे थी इस बात पर ध्यान दिया जाता है माननी उप्राश्च्रपती जी ने किताब का उद्गाचन किया विमोचन किया करतल ध्वनी से हम सब सर्योग देते और अवश्य इस पुस्तक को आप सब भी पढ़ने का प्रयास करेंगे अब वो घड़ी आ गई जिसकी हमें प्रतीक्षा थी करते हैं